ये वो सरकारी आवास है जो आ, naman bixal congari जी को मिला है, एफ वन। और यहाँ आ, ये माना जा रहा है चूँकि अंदर से बंद है और बाहर कोई गाड़ी भी नहीं लगी हुई है, तो छापेमारी हो रही है या नहीं हो रही है इसका पुख्ता तौर पे कोई जानकारी अब तक निकल कर सामने नहीं आ पा रही है। लेकिन जो bengal cid की टीम है विधायकों के आवास पर लगातार छापेमारी कर रही है, चाहे वो उनका पैतृक आवास हो या सरकार के तरफ से जो मिला हुआ सरकारी आवास है, हर जगह ये छापेमारी की जा रही है। और ये वो आवास है जो naman bixal congari जी को मिला है। फिलहाल यहाँ पे कोई गाड़ी नहीं दिख रही है, लेकिन ऐसा ही हाल राजेश कच्छप जी के यहाँ भी था। गाड़ी भले ही अधिकारियों की बाहर नहीं लगी हो, लेकिन अधिकारी दो अंदर जांच कर रहे थे और एक एक कागज़ पत्थर और एक एक अलमीरा को खोलकर देख रहे थे। ठीक संभवतः उसी तरह से तमाम घरों में ये जांच की जा रही है। हालांकि बंगाल के अधिकारियों ने फॉलोअप में बस ये इतना कहा कि वो बाइट नहीं दे सकते, वो नहीं बता सकते, ये हमारा इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है। उन्होंने अपना नाम भी बताने से मना कर दिया। बस वो कहे कि हम लोग इस जांच में आए हैं, इसके अलावा कुछ नहीं। और बाकी सारे मीडिया वाले को वहाँ से बाहर निकाल दिया गया। ये फ़िलहाल naman bixal congari जी का आवास है, जो कांग्रेस के विधायक हैं कोलेबिरा विधानसभा से। और जो आपको पता ही होगा कि जो कैश कांड बंगाल में कांग्रेस के तीन विधायकों को जो पैसे के साथ गिरफ्तार किया गया है, उसके बाद से लगातार सीआईडी जांच कर रही है। और उसी जांच के तहत आज सीआईडी की एक टीम बंगाल से jharkhand आई है और jharkhand के तमाम तीनों विधायकों के सरकारी आवास और पैतृक आवास पर छापेमारी कर रही है। हालांकि बंगाल से आई हुई सीआईडी की टीम की संख्या कम है, यहाँ के लोकल पुलिस का वो सहारा लेकर छापेमारी कर रहे हैं। हालांकि जो आ, सूत्रों के हवाले से खबर ये भी आ रही है कि जो आ, कोर्ट रोड आ, जामताड़ा में इरफान अंसारी का घर है, उस घर से पुलिस को कुछ भी बरामदगी नहीं हुई है। उन्होंने एक सीजर लिस्ट बनाया और वो वहाँ के जो वहाँ लोग थे उनके परिवार के सदस्य उनसे भी साइन कराया है, लेकिन ऐसा कोई भी इम्पोर्टेंट चीज़ मिलने की कोई खबर नहीं है वहाँ से। अब देखिए सरकारी आवास से तीनों विधायकों को क्या मिलता है और सीआईडी की टीम हालांकि ब्रीफ करने से बच रही है, लेकिन क्या कुछ मिलेगा वो बाद में पता चलेगा।
यहाँ भी आया है जी टीम, यहाँ टीम नहीं आया है जैसा लोग बता रहे हैं, यहाँ कोई नहीं आया है।
The follow up dot in. Like, share, and subscribe. w w w dot the follow up dot in.